दोस्तों, Rakhi Sawant का नाम बॉलीवुड में किसी पहचान का मोहताज नहीं है। हर कोई जानता है कि Rakhi Sawant कौन है। Rakhi Sawant पिछले काफी टाइम से रियलिटी शो बिग बॉस 14 की वजह से काफी चर्चा में थी, लेकिन इस बार Rakhi Sawant अपनी बायोपिक को लेकर काफी चर्चा में आ गई हैं, जिसे Javed Akhtar बनाना चाह रहे हैं। जी हां दोस्तों, Rakhi Sawant की बायोपिक बनाना चाहते हैं मशहूर राइटर Javed Akhtar. आपको बता दें कि रियलिटी शो बिग बॉस 14 में नजर आई थी Rakhi Sawant और इस दौरान उन्होंने अपनी ऑडियंस को काफी एंटरटेन किया था। अब शो खत्म होने के बाद भी ऑडियंस Rakhi Sawant से जुड़ी हर बात को जानने के लिए काफी बेताब रहते हैं। वैसे Rakhi Sawant अपने बयानों को लेकर अक्सर चर्चा में रहती हैं। हाल ही में Rakhi Sawant ने ये दावा किया था कि मशहूर गीतकार Javed Akhtar उनकी बायोपिक बनाना चाहते हैं और उनकी ऑडियंस के सामने पेश करना चाहते हैं। Rakhi Sawant के इस दावे ने हर किसी को हैरान कर दिया। कुछ लोगों ने इसे उनका पब्लिसिटी स्टंट बता डाला। हालांकि अब Javed Akhtar ने खुद राखी की बात को बिल्कुल सही बताया है। जी हाँ दोस्तों, Rakhi Sawant की बायोपिक बनाना चाहते हैं Javed Akhtar, इस बात पर मोहर लगा दी है खुद Javed Akhtar ने। अभी तक Rakhi Sawant के इस बयान को पब्लिसिटी स्टंट माना जा रहा था, लेकिन अब Javed Akhtar खुलकर सामने आ गए हैं और उन्होंने अब इस बात को बिल्कुल सच बता दिया है कि हाँ, वो Rakhi Sawant की बायोपिक बनाना चाहते हैं। आपको बता दें कि Rakhi Sawant ने अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया है, ये हर कोई जानता है। पिछले काफी टाइम से Rakhi Sawant बॉलीवुड का हिस्सा रही है और ऐसे में उनकी स्ट्रगल की स्टोरी को हर कोई जानना चाहता है। इस वक्त Rakhi Sawant Bigg Boss 14 की वजह से काफी चर्चा में आई थी, क्योंकि ऑडियंस को जिस तरीके से एंटरटेन किया था Rakhi Sawant ने, और शो के दौरान भी Rakhi Sawant कई बार अपनी निजी बातें बताती नजर आई। इसी को लेकर Javed Akhtar उनकी बायोपिक बनाना चाहते हैं।